Hello student, my name is Vikram, welcomes you to strive for progress. आज हमारा टॉपिक है irrigation. चलिए स्टार्ट करते हैं। All living beings need water to live. तो जो भी यहाँ पे लिविंग बीइंग्स होते हैं उनको जिंदा रहने के लिए क्या चाहिए होता है? Water. Water is important for proper growth and development of flowers, fruits and seeds of plants. तो प्लांट्स का जो भी सीड है, फ्रूट्स हैं, फ्लावर्स हैं, अगर उनकी अच्छे से डेवलपमेंट करनी है, उनकी प्रॉपर ग्रोथ करनी है, तो उसके लिए हमें क्या चाहिए? वाटर इंपॉर्टेंट है। Water is absorb by the plant roots. Water कौन अब्जॉर्ब करता है? प्लांट्स की जो रूट्स होती हैं, जड़ें होती हैं। Along with water minerals and fertilizer are also absorb. अब पानी तो वो ऑब्जॉर्व करती ही हैं, उसके साथ साथ जो उसमें मिनरल्स होते हैं, किसमें? सॉइल में, पानी में, एंड फर्टिलाइज़र्स जो हम उसमें उर्वरक डालते हैं बाद में, वो भी क्या करती हैं? रूट्स ऑब्जॉर्व करती हैं। Plants contain nearly 90% water. Plants जो है वो 90% वाटर जो है कंटेन करता है, रखता है। Water is essential because germination of seeds doesn't take place under dry conditions. तो वाटर जो है वो ज़रूरी होता है, बिना वाटर के जो सीड है वो जर्मिनेट नहीं करेगा, क्योंकि वो ड्राई कंडीशन में क्या होता है, वो पैदा नहीं होता, वो चलता नहीं है, वो उगता नहीं है। Nutrients dissolve in water get transported to each part of the plant. अब जो न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं, जो वाटर में डिसॉल्व होते हैं, वो ट्रांसपोर्ट कहाँ पे होते हैं? हर पार्ट में, प्लांट का हर पार्ट जो है, स्टेम है, चाहे वो चाहे वो लीव्स हैं, तो कोई भी पार्ट है वहाँ तक ट्रांसपोर्ट होती हैं सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स, रूट उसको अब्जॉर्ब करती है। Water also protect the crop from both forest frost sorry frost and hot air currents. जो वाटर है वो उस क्रॉप को किससे बचाता है? एक तो ठंड से, अगर ज़्यादा ठंड है अगर पानी डाल देंगे तो भी वो बच जाएगा, और अगर गर्म हवा चल रही है, लू चल रही है ना, मतलब गर्मियों में, तब भी प्लांट को कौन बचाता है? वाटर। ठीक है, तो वाटर डालते रहना चाहिए। To maintain the moisture of the soil for healthy crop growth, fields have to be watered regularly. तो हमने अगर मेंटेन करना है, अगर अपनी क्रॉप जो है उसको हेल्दी रखना है, तो उसके लिए हमें उसमें सॉइल में मॉइस्चर बना के रखना होगा, मॉइस्चर को मेंटेन रखना होगा। मॉइस्चर का मतलब होता है जो नमी होती है।
पानी वाली थोड़ी सी मिट्टी, थोड़ा सा पानी रहे, गिल्ली सी रही मिट्टी आपकी, तो वो हमें बना के रखना होता है और उसके लिए हमें फील्ड्स जो है हमारे खेतों में रेगुलरली पानी डालना होता है। The supply of water to crops at different intervals is called irrigation. तो अब irrigation की डेफिनेशन आपके पास आ चुकी है कि जो भी हम अपनी फसलों को वाटर सप्लाई करते हैं डिफरेंट डिफरेंट इंटरवल पे, मतलब कुछ कुछ टाइम के बाद, उसको सिंचाई कहा जाता है या irrigation कहा जाता है। The time and frequency of irrigation varies from crop to crop, soil to soil and season to season. अब जो हम टाइम, जो हमारा पानी है, हमें उसको कैसे देना है, कितनी बार देना है, वो किसके ऊपर डिपेंड करता है कि हमारी फसल कौन सी है, क्योंकि फसलों के भी अलग अलग टाइप हैं। जैसे कि चावल को ज़्यादा पानी चाहिए, सरसों को कम पानी चाहिए, तो वो फसलों के ऊपर डिपेंड करेगा। एक तो एक सॉइल टू सॉइल, कई बार क्या होता है मिट्टियों का भी आपने पढ़ा होगा डिफरेंस होता है, मिट्टियाँ बहुत टाइप की होती हैं, तो मिट्टियों के अकॉर्डिंग भी अगर कोई ड्राई, जो ड्राई सॉइल है तो उसमें पानी ज़्यादा देना पड़ेगा। कोई मिट्टी का टाइप होता है जो पहले ही मॉइस्चर होता है उसमें, तो उसमें कम पानी देना पड़ेगा, तो वो भी चीज़ क्या है, सॉइल पे भी वो डिपेंड करता है। नेक्स्ट सीज़न टू सीज़न, क्या पता वो गर्मी का सीज़न हो या ठंड का सीज़न है, तो आपको पता है ठंड के सीज़न में जो पानी है वो हमें कम देना पड़ता है क्योंकि फॉग होती है वहाँ पे, वो ठंडा रहता है टेम्परेचर, तो कम पानी देना होता है, तो ये सीज़न पे भी डिपेंड करता है। In summer the frequency of watering is higher, तो हम बोलते हैं ना कि गर्मियों में हमें पानी ज़्यादा देना पड़ता है। वाई इज़ इट सो, ऐसा क्यों होता है? Could it be due to the increase rate of evaporation of water from the soil and the leaves? क्या यह इसलिए है क्योंकि जो गर्मी का सीज़न होता है उसमें एवापोरेशन जो होता है वाटर का सॉयल और लीव्स से ज़्यादा होता है, इंक्रीज हो जाता है, यही होगा रीज़न इसका, क्योंकि आपको पता है गर्मियों में एवापोरेशन होता है पानी का, पानी भाप बन के ऊपर उड़ जाता है, तो पत्तियों से भी पानी उड़ेगा और जो सॉयल है वो भी क्या हो जाएगी, सूखी हो जाएगी। क्लियर? तो इसलिए पानी उसमें ज़्यादा देना पड़ता है। नेक्स्ट है, बूजो ने बोला है I am very careful this year about watering the plants, last summer my plants dry up and died. तो ये क्या बोल रहा है कि मैं इस बार पूरा अच्छे से ध्यान दूंगा अपने प्लांट्स को वाटर देने में। पिछली गर्मियों में मेरा क्या हुआ, मेरे सारे के सारे पौधे सूख गए और मर गए। मर गए का मतलब क्या है कि ख़त्म हो गए, वो अपने सूखे से हो जाते हैं ना, ड्राई हो गए। नेक्स्ट है सोर्स ऑफ irrigation क्या है।
सोर्सेज ऑफ irrigation में अगर देखिए तो the sources of irrigation are wells, कुएं जो होते हैं, ट्यूबवेल्स जलकूप जो होते हैं, पॉन्ड्स तालाब जो होते हैं, लेक्स झीलें जो होती हैं, रिवर्स यहाँ पे हो गया नदियाँ, डैम्स बांध एंड कैनाल्स, कैनाल्स होती हैं नहरें। तो ये सारे के सारे आपको पता है सोर्स ऑफ irrigation है जहाँ से आपको पानी आता है। क्लियर। नेक्स्ट हमारा है ट्रेडिशनल मेथड ऑफ irrigation. हमने मेथड्स देखने हैं इसमें कि मॉडर्न कौन से होंगे और ट्रेडिशनल पहले कौन से अपनाए जाते थे पानी डालने के लिए। तो आपको सबसे पहले पिक्चर दिख रही है आपको मोट की। The water available in wells, lakes and canals is lifted up by different methods in different regions for taking it the it to the field. तो जो भी हमारे कुओं में, झीलों में और नहरों में पानी होता है उसको ऊपर उठाया जाता है, उसको निकाला जाता है और निकाल कर अपने खेतों में डाला जाता है। और इसके तरीके जो हैं वो हर जो एरिया है उसमें अलग-अलग होते हैं। तो डिफरेंट मेथड्स होते हैं इन डिफरेंट रीजन्स, अलग-अलग एरिया में इसको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से इसको निकाला जाता है और खेत में डाला जाता है। कैटल और human labour is used in these methods, so these methods are cheaper but less efficient. तो यहाँ पे किस किस का यूज़ किया जाता है? कैटल का या अपने जो ह्यूमन लेबर है उसका यूज़ किया जाता है इसमें, जिसकी वजह से यहाँ पे यह सस्ता तो है लेकिन ये लेस एफिशिएंट है, अच्छे से पूरा पानी नहीं पहुँच पाता और मेहनत ज़्यादा लगती है इसमें। The various traditional ways are, तो वेरियस ट्रेडिशनल वेज कौन कौन से हैं? एक तो मोट होता है जो पुली सिस्टम है, तो आपको यहाँ पे देखा, आप यहाँ पे दिख रही होगी एक आपको पुली, मैं यहाँ पे सर्कल कर देता हूँ पुली के ऊपर, तो यहाँ पे आपको ये रही पुली, ये जो है वो पुली है, आपने लोअर क्लासेस में पढ़ा होगा। तो पुली से इसको खींचकर मटके से पानी बाहर निकाला जाता है और फिर खेतों में डाल दिया जाता है। तो ये हमारा हो गया मोट। दूसरा है चेन पंप। चेन पंप आपको यहाँ पे दिख रहा है साइड में, ये चेन पंप होता है जिससे पानी दिया जाता है। तीसरा हमारा है डेकली, तो ये डेकली सिस्टम है जिसमें आपको यहाँ पे एक रॉड सी दिख रही है वुडन की, जिसकी एक साइड पे क्या रखा हुआ है, वेट रखा हुआ है, दूसरी साइड पे बाल्टी जो है तो वहाँ से पानी निकाल कर उसको डाला जाता है। और लास्ट हमारा क्या है, रहट। रहट क्या होता है, इसमें एक लेवलर सिस्टम होता है। यहाँ पे क्या होता है, मैं आपको इसका तरीका बताता हूँ। इसमें जो बैल है ना, बैल ऐसे करके घूमता रहता है, बैल ऐसे करके घूमता रहेगा तो जो यहाँ पे जो वुडन दिख रहा है आपको, इसके नीचे एक पहिया सा लगा होता है, वो पहिया घूमता है इसके घूमने से। ये ऐसे ऐसे घूमेगा तो पहिया भी घूमेगा। जब ये पहिया घूमेगा तो इसके साथ नीचे से एक यहाँ पे अटैचमेंट हो, होती है इस वाले पहिए के साथ, तो ये वाला पहिया भी घूमेगा। ये वाला जब पहिया घूमेगा तो नीचे से पानी उठा उठा के बाहर फेंकता जाएगा। बहुत सारी यहाँ पे बाल्टियाँ लगी होती हैं, तो यहाँ पे सारा का सारा जो पानी है वो फील्ड में जाता रहेगा। क्लियर? तो ये आपका है रहट लेवलर सिस्टम। उसके बाद ये हमारे ट्रेडिशनल मेथड थे। Pumps are commonly used for lifting water. अब जो है आपको पता है पंप जो है उनको यूज़ किया जाता है अभी पानी को बाहर निकालने के लिए। Diesel, biogas, electricity and solar energy is use to run these pumps. और इन पंप को चलाने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? या तो डीजल है, या हमारे पास बायोगैस होती है, या हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी होती है। आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी से हमारी मोटर जो घर की है वो एक प्रकार का पंप ही तो है। हम डिग्गी से जो पानी है उठा उठा कर कहाँ पे चढ़ाते हैं? टंकी में। तो वो पंप है हमारा, वो किसके किसके ऊपर चलता है? इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर चलता है वो। और आपने खेतों में पंखे लगे हुए देखे होंगे, तो वो वहाँ पे क्या होती हैं, मोटरें होती हैं बड़ी बड़ी, वो कैसे चलती हैं? वहाँ पे आपने देखा होगा ट्रैक्टर को जोड़कर वहाँ पे लगा दिया जाता है और वो पंखा घूमता रहता है। तो ट्रैक्टर में क्या डलता है? डीजल। या आपने वहाँ पे जनरेटर देखा होगा, जनरेटर चलता रहता है, तो डीजल पे भी चलते हैं, पेट्रोल पे भी चलते हैं। इलेक्ट्रिसिटी है, बायोगैस है, सोलर एनर्जी है। आजकल ज़्यादातर सोलर एनर्जी का यूज़ करते हैं पंप्स को चलाने के लिए। खेतों में आपने देखा होगा सोलर प्लेट्स लगी होती हैं, ठीक है, धूप से उनको एनर्जी मिलती है और वहाँ से हम उसको पंप को चला देते हैं और हमारी मोटर चलती है, पानी आ जाता है। तो ये आपने देखा होगा। नेक्स्ट हमारा है modern methods of irrigation. Modern methods क्या क्या हैं? Modern methods of irrigation helps us to use water economically. The main methods used are as follows. तो जो मॉडर्न मेथड हैं irrigation के, उससे वो हमारी कैसे हेल्प करती हैं? अगर हमने वाटर को एक बूंद भी खर्च नहीं करना फालतू में, तो उसके लिए बेस्ट मेथड है मॉडर्न वाले, इकोनॉमिकली है, ठीक है। The main method used are as follows. सबसे पहले मेथड जो है स्प्रिंकलर सिस्टम है। तो आपको यहाँ पे स्प्रिंकलर सिस्टम दिख रहा होगा, फवारा जो सिस्टम होता है, कॉमन लैंग्वेज में फवारा बोलते हैं। This system is more useful on the uneven land where sufficient water is not available.
तो ये यहाँ पे यूज़ होता है जहाँ पे जो हमारा लैंड है वो अनइवन होता है। अनइवन का मतलब उबड़ खाबड़ सा है, बिल्कुल फ्लैट नहीं है हमारा, कहीं पे ऊंचा है कहीं पे नीचा है, तो वहाँ पे ये ज़्यादा यूज़ होता है। और वहाँ पे वाटर हमें पता ही अवेलेबल तो होता ही नहीं इतना। The perpendicular pipes having rotating nozzles on top are joined to the main pipeline at regular intervals. तो यहाँ पे क्या होता है, आपको यहाँ पे फिगर में दिख रहा होगा, यहाँ पे क्या है, ये परपेंडिकुलर टाइप, परपेंडिकुलर पाइप्स हैं ये वाली। ये क्या होती हैं, परपेंडिकुलर पाइप्स होती हैं, जिनके एंड के ऊपर यहाँ पे क्या होता है, ये एंड है उनका, उनके एंड के ऊपर रोटेटिंग नोजल लगे होते हैं, घूमने वाले क्या होते हैं, फव्वारे से लगे होते हैं। और वो सभी के सभी किससे ज्वाइन होती हैं ये सारी पाइप्स, ये देखो सारी के सारी पाइप्स किस किससे ज्वाइन है, मेन पाइप से। मेन पाइप कौन सी है, ये वाली मेन पाइप है। तो सभी के सभी मेन पाइप से ज्वाइन होती हैं और कुछ कुछ डिस्टेंस के ऊपर ये ज्वाइन होते हैं। तो यहाँ पे आपको दिखा दिया फिगर में कैसी स्ट्रक्चर है ये। उसके बाद क्या है, when water is allowed to flow through the main pipe under pressure with the help of a pump it escape from the rotating nozzles. अब जब वाटर जो है वो अलाउ किया जाता है, वाटर को जब छोड़ा जाता है मोटर से, पंप से, पंप से आएगा तो प्रेशर से आएगा, और सबसे पहले किस में आएगा, मेन पाइप में। मेन पाइप के बाद वो किस में जाएगा, छोटी पाइप्स में, और वहाँ पे ऊपर क्या लगा होता है, रोटेटिंग नोजल, वहाँ से पानी बाहर निकलता है और वो छिड़काव करता है। क्या करता है वो, छिड़काव करता है। It gets sprinkle on the crop as if it is raining. कैसे छिड़काव करता है, जैसे कि यहाँ पे बारिश हो रही हो, ठीक है ना। तो चलती हुई देखना इसको कभी अगर आपने देखा हो तो अच्छी बात है, ऐसे लगता है कि जैसे बारिश हो रही हो। Sprinkle is is very useful for sandy soil. तो जहाँ पे सैंडी सॉइल है उसके लिए बहुत ही अच्छा मेथड है, इसको अपनाना चाहिए। नेक्स्ट हमारा दूसरा मेथड है ड्रिप सिस्टम। ड्रिप सिस्टम में क्या है देखो, in this system the water falls drop by drop just at the position of the roots. इस सिस्टम में क्या होता है, ड्रॉप बाय ड्रॉप, बूंद बूंद करके पानी किस में डलता है, उनकी सीधा जड़ों में डलता है, पोजीशन ऑफ द रूट्स, ठीक है, सीधा रूट्स में जाएगा पानी ड्रॉप ड्रॉप करके। So it is called drip system, इसलिए इसको ड्रिप सिस्टम बोल दिया। It is the best technique for watering fruit plants, gardens and trees. तो बेस्ट टेक्निक किसके लिए है, अगर फ्रूट प्लांट्स हैं उनको वाटर देना है, गार्डन है अगर आपका, ट्रीज, गार्डन में ट्रीज लगे होते हैं उनको पानी देना है। तो ये आपने देखा होगा, आपने यहाँ पे किन्नू के बाग होते हैं, छोटे छोटे प्लांट लगे होते हैं, उनके बीच में छोटी छोटी पाइप्स लगी होती हैं, सीधा वो रूट्स में पानी देती हैं, ठीक है। तो अमरूद का बाग है या किन्नू का बाग है, तो जो भी बाग लगे होते हैं ना यहाँ पे, तो वहाँ पे ये ज़्यादा यूज़ होता है ड्रिप सिस्टम, तो वहाँ पे पानी उनको देते हैं ऐसे।
नेक्स्ट है हमारा the system provide water to plants drop by drop, water is not wasted at all. अब अगर ड्रॉप बाय ड्रॉप सिस्टम अगर लगा हुआ है हमारे, तो वहाँ पे वाटर क्या होगा, वेस्ट होगा क्या? बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। It is a boon in region where availability of water is poor. तो जहाँ पे पानी की कमी है उसके लिए ये वाला जो मेथड है एक वरदान है, एक बून है। क्लियर। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है प्रोटेक्शन फ्रॉम वीड्स। तो हमने यहाँ पे पानी लगा दिया है फसल को। अब, अब आपको पता है पानी के साथ फसल तो होगी, लेकिन साथ में कोई घास फूस वगैरह अनवांटेड प्लांट्स जो होते हैं वो भी यहाँ पे ग्रो करते हैं, उनको बोला जाता है वीड्स। अब उनसे हमें प्रोटेक्ट करना है अपनी फसल को, तो कैसे करेंगे आइए देखते हैं। Boojho and Paheli went to a nearby wheat field and saw that there were some other plants in the field. तो बूजो और पहेली अपने साथ के खेत में गए एंड उन्होंने वहाँ पे क्या देखा कि कुछ प्लांट्स वहाँ पे खेत में उगे हुए थे फसल के साथ। Have these other plants been planted purposely? तो बूजो ने पूछा है क्या इनको भी किसी पर्पज के लिए उगाया गया है? In a field many other undesirable plants may grow naturally along with the crop. तो हमारा जो खेत होता है उसमें जो हमें चाहिए नहीं होते प्लांट्स, हमने नहीं लगाए होते उनको, वो भी नेचुरली यहाँ पे ग्रो करती हैं क्रॉप के साथ। These undesirable plants are called weeds. और इन्हीं अनडिजायरेबल प्लांट्स को क्या बोला जाता है? वीड्स बोला जाता है, खरपतवार बोला जाता है। The removal of weeds is called weeding. अब उसको अगर रिमूव कर देंगे तो उस प्रोसेस को वीडिंग बोला जाता है। Weeding is necessary since weeds compete with the crop plants for water, nutrient, space and light. अब जो वीडिंग है क्यों ज़रूरी है, इसका रीज़न बताया गया है कि जो वीड होती है ना, खरपतवार जो होती है, वो क्रॉप के साथ compete करती है। किसके लिए? एक तो वाटर को लेने के लिए, एक न्यूट्रिएंट्स को लेने के लिए, स्पेस लेने के लिए और लाइट लेने के लिए। ठीक है, अगर फसल के साथ एक और प्लांट लगा हुआ है तो वो compete करेगा, क्योंकि वाटर हमने तो क्रॉप को देना था, लेकिन वाटर आधा कौन ले रहा है, आधे दूसरे प्लांट्स भी ले रहे हैं। तो इसके लिए ज़रूरी होता है वीडिंग, उनको रिमूव करना। Some weeds interfere even in harvesting and may be poisonous for animals and human beings. और कुछ जो वीड्स होते हैं वो तो जब कटाई करते हैं तब भी उसमें क्या होता है, इंटरफेयर करते हैं। कैसे? वो पॉइजन का काम करते हैं। अगर हमने उनको घास फूस के साथ जैसे प्लांट हम क्रॉप को काट रहे हैं उसके साथ ही अगर वो वीड्स भी कट रहे हैं तो अगर हम उसको दाने निकालेंगे साथ में वो आ रहे हैं और उनका भी पॉइजन जो उनमें मिक्स हो रहा है तो वो ह्यूमन हेल्थ के भी उनके लिए भी वो प्रॉब्लम है और एनिमल्स के लिए भी प्रॉब्लम है। जैसे कि हम कोई भी चारा वगैरह उसमें उनको मिक्स करके डाल देते हैं, उसके साथ ही अगर वो वीड्स भी आ रहे हैं तो वो पॉइजन का काम करेंगे, ठीक है। Farmers adopt many ways to remove weeds and control their growth. Farmers जो हैं बहुत सारे तरीकों से इन वीड्स को रिमूव करते हैं और इनको कंट्रोल करते हैं, इनकी ग्रोथ को। Tilling before sowing of crops helps in uprooting and killing of weeds which may then dry up and get mix with the soil. अगर हम बुआई करने से पहले टिलिंग करते हैं, जुताई करते हैं, तो वो हमारे लिए हेल्प करता है इन प्लांट्स को जड़ों से उखाड़ने में। और जब किलिंग होगी वीड्स की, उससे क्या होगा, वो ड्राई अप हो जाएंगे, सूख जाएंगे और वो मिक्स हो जाएंगे सॉइल में। The best time for the removal of weeds is before they produce flowers and seeds. Best time क्या है वीड्स को रिमूव करने का? हमने उसको रिमूव करना होता है जब वो फ्लावर्स और सीड्स, नए बीज जो हैं उनके आगे वो बने, फ्लावर्स निकले, उनसे पहले उनको हमें रिमूव करना होता है, क्योंकि उनसे पहले करेंगे तभी तो हमारे लिए फ़ायदा है। अगर उनके फ्लावर्स ही आगे, मतलब उसने सारा न्यूट्रिएंट्स ले लिया फसल वाला जो फसल को मिलना था। The manual removal includes physical removal of weeds by uprooting और cutting them close to the ground from time to time. अब इसमें क्या होता है, हम हाथों से उन सभी वीड्स को जड़ों से उखाड़ते हैं या हम क्या करते हैं उसको ग्राउंड के ऊपर से काट देते हैं बिल्कुल साथ में से, time to time. This is done with the help of a खुरपी। तो आपने सभी खुरपी देखा होगा, तो ये खुरपी से इसको उखाड़ा जाता है। A seed drill is also use to uproot weeds. एक सीड ड्रिल होता है जिसको हैरों बोलते हैं, हैरों, उसका भी यूज़ किया जाता है अगर हमने वीड्स को हटाना है, उखाड़ना है। Weeds are also controlled by using certain chemicals called weedicides like two four D. Weeds को हम ये वाले जो केमिकल्स होते हैं इनसे भी हम क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। इनको वीडीसाइड बोला जाता है और इसका एग्जाम्पल है two four D. These are sprayed in the fields to kill the weeds. अब इसको क्या किया जाता है, टू फोर डी को स्प्रे किया जाता है फील्ड में उनको मारने के लिए। They do not damage the crop. इससे फसल को कोई भी डैमेज नहीं होता, हानि नहीं होती। The weedicides are diluted with water to the extent required and sprayed in the field with the sprayer. इसमें जो वीडीसाइड होता है उसको पानी में मिक्स किया जाता है और जितना क्वांटिटी में आपको चाहिए उतना आपको उसमें डालना होता है। एंड उसके बाद इसको स्प्रे किया जाता है खेत में, किसके साथ, स्प्रेयर के साथ। तो आपको यहाँ पे स्प्रेयर दिख रहा होगा, ये रहा स्प्रेयर।
ये जो है ना इसके पीछे जो टंगा हुआ है इसको बोलते हैं स्प्रेयर। क्लियर। नेक्स्ट बूजो ने क्या बोला है, do weedicides have any effect on the person handling the weedicide sprayer. तो जो बूजो है उसने क्या बोला है कि जो खरपतवार नाशी होते हैं, जो वीडीसाइड होते हैं, क्या वो ह्यूमन की हेल्थ के ऊपर भी इफेक्ट करते हैं? जो भी उसको स्प्रे कर रहा है, जैसे कि ऊपर आदमी कर रहा है, तो उसके ऊपर भी क्या वो कोई इफेक्ट डालेंगे, साइड इफेक्ट उसका होता है। As already mention, the weedicide are sprayed during the vegetative growth of weeds before flowering and seed formation. तो जैसा कि हमने ऊपर पहले भी पढ़ा है कि वीडीसाइड जो है स्प्रे किए जाते हैं वीड्स के ऊपर, कब किए जाते हैं, फ्लावरिंग और सीड फॉर्मेशन से पहले। Spraying of weedicide may affect the health of farmers. तो जो वीडीसाइड की स्प्रे होती है वो अफेक्ट करती है फार्मर की हेल्थ के ऊपर भी। So they should use these chemicals very carefully. तो हमें इसका यूज़ करना चाहिए केयरफुली, ध्यान में रखकर। They should cover their nose and mouth with a piece of cloth during spraying of these chemicals. उनको अपना जो माउथ है या नोज़ है उनको किसी कपड़े के साथ कवर कर लेना चाहिए जब भी वो क्या करते हैं, इन केमिकल की स्प्रे करते हैं अपने फील्ड में। तो ये हमारा टॉपिक था आज का, इसको अच्छे से पढ़ लें। Thank you.